हेलो बच्चा लोग, क्या हाल चाल, कैसे हो तुम सब? भैया सब बढ़िया चल रहा है, मजेदार चल रहा है, मजा मत चल रहा है। तो बता दो यार एक बार बच्चे, आज अपन क्या करने वाले हैं? आज करने वाले हैं भैया याक से मुलाकात। लास्ट टाइम आपसे मैंने मुलाकात करवाई थी आपको हमारे ऊँट चाचा से, यानी ऊँट भैया से। लेकिन अभी इस बार हम किससे मुलाकात करेंगे? हम यहाँ पे मुलाकात करेंगे और बात करेंगे हमारे किसके साथ? हमारे याक चाचा के साथ। अरे याक चाचा ने क्या किया, एकदम से फटाफट से रिवील कर दिया सारा सीक्रेट। चलो वापस आते हैं भाई। तो भैया सिंपल है, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा lecture number two of the topic life in the deserts. तो अभी तक तो हमने गरम गरम रेगिस्तान की बात कर ली, हमने बात की सहारा डेजर्ट की, जिसको किसी की भी पानी का सहारा नहीं है। और आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पे किस बात की बाबू मुशाह, हम लोग यहाँ बात करेंगे हमारे ladakh की। तो चलिए ladakh के सेशन को शुरू किया जाए और मेरे साथ चलते हैं एक वर्चुअल यात्रा पे। नंबर वन, हम बात करेंगे ladakh की, हम बात करेंगे ladakh के लोगों की, हम बात करेंगे ladakh में मिलने वाले पेड़ पौधे जीव जंतु सब लोगों की, और लास्ट में हम करेंगे हमारे कुछ सवाल। तो क्या आप तैयार हैं? क्या आप हैं तैयार बरखुरदार? चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का जबरदस्त वाला, मजेदार वाला, सरदार वाला सेशन। Let's get started. अरे भैया चलो, क्या हो रहा है कुछ? ओहो चल गया। हाँ भाई चलिए। तो अभी आप जैसे नक्शे पे देख पा रहे हैं, नक्शा समझते क्या होता है बेटा? नक्शा होता है मैप, ठीक है। हिंदी में बोले तो नक्शा और English में बोले तो मैप, ठीक। तो जैसे आप ये मैप पे देख पा रहे हैं, क्या देख पा रहे हैं कि देखिए ये जो हमारा ऊपर वाला सेक्शन है, आप देख पा रहे हैं जो कश्मीर वाला सेक्शन इधर थोड़ा सा, तो बच्चे यहाँ पे बहुत सारे माउंटेन पासेस हैं और बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं, बहुत सारे ग्लेशियर्स हैं, और यहीं पे आता है हमारा प्यारा सा ladakh, ठीक है। तो ladakh अपने आप में एक यूनियन टेरिटरी है। पहले जम्मू एंड कश्मीर का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन आफ्टर जब जम्मू एंड कश्मीर को और ladakh को दो अलग अलग सेपरेट यूटीज में भी बांट दिया गया, ठीक है। तो ladakh आता है बच्चे आपके एक सेपरेट यूनियन टेरिटरी के फॉर्म में, ठीक। फिर अगर हम बात करें बच्चे, it's a cold desert जो कि कहां है आपके ग्रेटर हिमालय रीजन में, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर के जब आप ईस्टर्न साइड पे जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा? आपको मिलेगा ladakh. अब जो काराकोरम माउंटेन रेंजेस हैं नॉर्थ में भारत के, if you talk about the Karakoram mountain ranges Bharat के नॉर्थ के अंदर, और साथ ही साथ जो आपके जांस्कार माउंटेन्स हैं इसके सदर्न पार्ट पे, the Karakoram mountain ranges in the northern part और आपके Zanskar mountain ranges in the southern part, वो इसको यहाँ पे कवर करते हैं। तो कौन कौन से दो माउंटेन रेंजेस हैं आपके? काराकोरम माउंटेन रेंजेस और आपके जांस्कार माउंटेन रेंजेस, ठीक है। चलिए, काराकोरम माउंटेन रेंजेस और आपके जांस्कार माउंटेन रेंजेस।
Karakoram mountain ranges and Zanskar mountain ranges, ठीक है। तो काराकोरम माउंटेन रेंजेस आपको कहाँ मिलने वाले हैं? काराकोरम वाले मिलने वाले हैं टुवर्ड्स द नॉर्दर्न पार्ट। कौन से वाले पार्ट पे? नॉर्दर्न पार्ट पे। और जांस्कार मिलने वाले हैं टुवर्ड्स द सदर्न पार्ट। चलिए, तो मेरे को लगता है बहुत ज्यादा नीला नीला हो गया, इसको थोड़ा पीला पीला करते हैं भाई। I hope this is visible to you, right बच्चा पार्टी? ठीक है, तो बहुत ज्यादा डार्क कलर है लेकिन आपके आंखों को नहीं चुभेगा, तो इसको थोड़ा हाईलाइट, ओहो ये वापस ही नीला हो गया, बहुत नाइंसाफी हो रही भाई मेरे साथ, रुको सही करते हैं इसको, ये ओके फाइन। तो भैया बहुत ज्यादा नाइंसाफी हो रही थी हमारे साथ, चलिए इसको दोबारा सही करते हैं एंड यहाँ पे आते हैं। चलो let's get started, here we go. चलो बेटा बच्चा पार्टी चलिए, ठीक है। तो एक तो हमारे Karakoram mountain ranges in northern part और दूसरा संस्कार Zanskar mountain ranges in the southern part, ठीक है। अब बहुत सारी ऐसी नदियां हैं जो बेटा यहां से फ्लो करती हैं ladakh से, जैसे हमारी इंदस नदी हो गई। इंदस का जो ओरिजिन है बच्चों माना जाता है कि आपकी ओरिजिनेट करती है मानसरोवर लेक के पास। मानसरोवर लेक पड़ता है आपके तिब्बत वाले रीजन में, तो तिब्बत भी एक ठंडा रेगिस्तान वाला ही इलाका है, प्लेट्यू रीजन है बिल्कुल, ठीक है, ओपन है, वहां पे वेजिटेशन वगैरह काफी कम है। उसका रीजन ये है कि बेटा इतनी हाइट पे सिचुएटेड है कि यहाँ पे टेम्परेचर बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है किसी प्रकार के वेजिटेशन के लिए, ठीक है। फिर अगर हम बात करते हैं बच्चे सियाचिन ग्लेशियर, सियाचिन ग्लेशियर मतलब वर्ल्ड का हाईएस्ट बॉर्डरिंग एरिया भी माना जाता है, जहां पे हमारी इंडियन आर्मी एकदम जज्बे के साथ जुटी हुई है इतने बुरे टेम्परेचर्स के अंदर, इतने स्नोफॉल के अंदर। तो अच्छे बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है सियाचिन वाले एरिया में जाकर के देश की रक्षा करना, तो hats off to each and every soldier, है ना। और इसके बाद अगर हम बात करें बच्चे कि इंदस नदी है, बहुत सारे ग्लेशियर्स आपको मिलेंगे, जैसे गांगरी ग्लेशियर हो गया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, गांगरी हो गया, सियाचिन हो गया, जैसे बहुत सारे ग्लेशियर्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, राइट बच्चा पार्टी। चलिए, लेकिन ladakh अपने आप में खूबसूरत है, लेकिन ladakh अगर आप जा रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि धूप देख के कपड़े नहीं उतार देने। कहने का मतलब है ये हो सकता है आपको धूप के चलते गर्मी लगे, क्योंकि जो अमाउंट ऑफ यहाँ पे हीट आप रिसीव करते हो ना बड़ी इंटेंस है, बहुत तीखी तीखी धूप है। तीखी धूप क्यों है बच्चे? क्योंकि आसपास सब पथरीला इलाका है। अब पत्थर क्या करेगा, आपकी सनलाइट को रेडिएट करेगा, गर्मी बढ़ाएगा आसपास की, लेकिन ठंडी भी उतनी ही है, ठीक है। अगर गलती से आपका आधा बॉडी का पार्ट यहाँ पे धूप में है और आधा पार्ट अगर आपका शेड में है ना, छाई में है, तो बेटा आपको फ्रॉस्ट बाइट हो सकता है वहां पे। तो इस तरीके के प्रॉब्लम्स काफी ज्यादा होते हैं। साथ ही साथ आप ये भी देखोगे कि बच्चे जिन लोगों को हार्ट इश्यूज हैं वो वहां पे थोड़ा सस्टेन करने में मुश्किल रहेगा, है ना। कई बार लोग घूमने जाते हैं तो वहां पे ऑक्सीजन लेवल्स थोड़े से ड्रॉप डाउन होते हैं। तो ये कहीं ना कहीं बच्चे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जब कभी भी आप ladakh घूमने जाएं तो इन बातों का ध्यान जरूर रखिएगा, ठीक है। फिर अगर हम बात करें, हमारा बढ़िया सा बढ़िया सा नक्शा है, इसमें आप देख सकते हैं भाई अलग अलग चीजों को, ठीक है। तो ये हमारा गिलगिट वाला एरिया है, गिलगिट बाल्टिस्तान वाला एरिया तो हालांकि पीओके ऑक्यूपाइड है, ठीक है। फिर अपना कश्मीर के इधर ईस्टर्न फ्लैंक पे देखोगे तो ये अपना ladakh वाला region, this is your Ladakh region. तो इसमें बहुत सारी नदियां आपको मिलेंगी, इंदस और उसकी ट्राइब्यूटरीज आपको मिलेंगी यहाँ पे, राइट। चलिए अब थोड़ा सा अगर आगे बढ़े बच्चों हम लोग यहाँ पे तो क्या देखेंगे हम, ओहो आगे बढ़ो भाई। चलिए तो अगर हम बात करें जो ऑल्टीट्यूड है, ऑल्टीट्यूड का मतलब होता है जो हाइट है, ठीक है। ऑल्टीट्यूड का मतलब होता है जो आपका हाइट है।
फाइन। जो आपका ऑल्टीट्यूड है ladakh में बेटा वेरी करता है 3000 मीटर से, कारगिल के अंदर 3000 मीटर है और करीब 8000 मीटर तक एलिवेशन जाता है इन द काराकोरम रेंजेस, ठीक है। तो काराकोरम रेंजेस बच्चे भारत के हाईएस्ट माउंटेन रेंजेस में से आती हैं, ठीक है। क्योंकि माउंट एवरेस्ट इंडिया में नहीं पड़ता है, आपको पता होना चाहिए कि the Mount Everest is not in India, it lies in Nepal, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो ऑल्टीट्यूड वेरिएशन अगर आप देखोगे, हाइट का वेरिएशन अगर आप देखोगे, एलिवेशन का वेरिएशन देखोगे, तो ये वेरी करता है आपके 3000 मीटर से लेकर के आपके 8000 मीटर तक, ठीक है। 3000 मीटर से लेकर के 8000 मीटर तक आपका ये जो पूरा एलिवेशन है बच्चों ये वेरी करता है, ठीक है। 3000 मीटर अगर कारगिल में जाने, 3000 मीटर अगर मान के चलो रफली रफली 11000 फीट के आसपास, ठीक है, मतलब 3000 मीटर है समवॉट 11000 फीट, साढ़े दस ग्यारह हजार फीट के आसपास की ऊंचाई है। और 8000 फीट तो 8000 मीटर तो खैर बहुत ज्यादा ही हो गया, 8000 मीटर मतलब कन्वर्ट करो तो बच्चे बहुत ज्यादा एलिवेशन हो गया, राइट, ठीक है। फिर अगर हम बात करें बच्चों तो यहाँ पे जो क्लाइमेट है आपका बहुत ठंडा है और ड्राई वेदर है, बहुत ही ड्राई है, मॉइस्चर नहीं है यहाँ पे हवा में। फिर अगर आप देखोगे जो यहाँ पे हवा है दैट इज सो थिन कि जो हीट ऑफ द सन है उसको आप इतना इंटेंस फील कर सकते हो। देखो यहाँ पे एटमॉस्फेयर काफी थिन है, क्यों? क्योंकि आप जितना एलिवेशन बढ़ता है ना आपका एटमॉस्फेयर थोड़ा लेस डेंस होता जाता है। तो यहाँ एलिवेशन ही इतना हाई है कि जो आपको सन की धूप है ना, जो सूरज की रोशनी उतनी तीखी लगने वाली, इतनी थिन लगने वाली, इतनी तेजी से चुभेगी कि आपको मतलब वो धूप बहुत तेज लगेगी, राइट। तो बच्चे यहाँ पे क्या है, आपका जो एटमॉस्फेयर है वो थोड़ा सा थिन होने लगता है, एयर कॉलम थोड़ा थिन होता है, जिसके चलते जो सन की धूप है वो बहुत इंटेंस है, है ना। हो सकता है धूप का अमाउंट कम हो लेकिन जो इंटेंसिटी है वो बहुत ज्यादा है, तो इसलिए आपको बहुत तीखी तीखी धूप यहाँ पे लगने वाली है। फिर अगर हम बात करें जो दिन का टेम्परेचर है समर में जीरो से थोड़ा ऊपर होगा 3-4 डिग्री, और नाइट का टेम्परेचर बेटा जाता है माइनस तीस डिग्री सेल्सियस तक। कैन यू इमेजिन माइनस तीस? भाई साहब मेरे माइनस चार पांच में हालत खराब होनी स्टार्ट हो गई थी। माइनस तीस होते हैं नाइट के टेम्परेचर्स, और दोपहर का टेम्परेचर सिर्फ जीरो से 3-4 डिग्री ऊपर होगा, 4-5 डिग्री मैक्सिमम, दैट्स ऑल, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं ladakh लाई करता है आपके रेन शैडो एरिया में। रेन शैडो एरिया क्या होता है समझते हैं इसको एक बार। एक बड़ा सा पहाड़ है, ठीक है, उसके दो तरफ हैं, एक इसका तरफ ए है और एक इसका तरफ बी है, ठीक है। अब क्या होता है, मान के चलिए कि हवा जो है, हमारी हवा, ऐसी हवा जो मॉइस्चराइज्ड है, ठीक है, जो पानी कैरी कर रही है, ये हवा यहां से बह रही है, इस साइड आ रही है। अब क्या होगा बेटा कि ये हवा जब इस पहाड़ के आगे आएगी तो पहाड़ की हाइट काफी ऊंची है। अब देखिए हिमालय की हाइट जो है बहुत ज्यादा है, हिमालयन माउंटेन रेंजेस के एलिवेशन बहुत ज्यादा है। तो क्या होगा, ये हवा का जो कॉलम है वो जाकर के इन पहाड़ों से टकराएगा। तो जब इन पहाड़ों से टकराएगा तो बेटा बारिश जो है इसी साइड हो जाएगी, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे पहाड़ का जो एलिवेशन है वो हाइट इतनी ज्यादा है कि हवाएं क्रॉस करके ना इधर नहीं जा पा रही हैं, तो ये वाला एरिया क्या रहेगा, ये वाला एरिया आपका क्या होगा बेटा, ड्राई रह जाएगा। तो ऐसे ड्राई रीजन को हम क्या कहते हैं, रेन शैडो एरिया कहते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों इसको हम, रेन शैडो एरिया। तो रेन शैडो एरिया वो एरिया है जहां पे बारिश ठीक तरीके से पहुंच नहीं पा रही। इसका रीजन ये है क्योंकि पहाड़ के ऐसे हिस्से में पड़ रहा है जहां पे बारिश को जो बारिश वाली विंड्स हैं आपकी, जो मॉइस्चर कैरिंग विंड्स हैं, उनको पहाड़ जो है वहां तक पहुंचने नहीं दे रहा। समझ जाओ कि आप दौड़ते हुए जा रहे थे और आपके सामने एक लंबा चौड़ा आदमी खड़ा हो गया तो आप खटाक से भिड़ जाओगे ना उससे, आप दूसरी तरफ पहुंच ही नहीं पाओगे क्योंकि आपको जाने ही नहीं देगा। तो ऐसे हमारा पहाड़ है जिसका एलिवेशन इतना ज्यादा है कि जिस साइड जो है अभी क्या होती है, हवाएं जब आती हैं भैया इस वाली साइड से टकरा करके यहीं पे बारिश हो जाती है, तो जो हमारी मॉइस्चर वाली हवाएं हैं वो यहाँ पे पहुंच ही नहीं पा रही हैं, या अगर पहुंच भी रही हैं तो बहुत कम अमाउंट में। तो यहाँ पे जो बारिश है बेटा बहुत रेयर आपको देखने को मिलेगी, बहुत कम आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और इस वजह से ये एरिया आपका ड्राई है और डेजर्टिफाइड है, इस वजह से डेजर्टिफाइड एरिया है, यहाँ वेजिटेशन नहीं है, यहाँ पेड़ पौधे नहीं है, उसका रीजन है कि यहाँ पे मॉइस्चर पहुंच नहीं पा रहा, ठीक है। तो ऐसा एरिया किसी भी साइड का कहलाता है आपका रेन शैडो एरिया, ठीक है बच्चा बाड़ी, ठीक है। और जिस साइड बारिश होती है इसको हम कहते हैं विंडवर्ड साइड। क्या बोलते हैं बच्चों इसको हम? Windward side, we call this as windward side, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं बेटा? इसको हम कहते हैं विंडवर्ड साइड, और इसको हम कहते हैं रेन शैडो एरिया या फिर लीवर्ड साइड, ठीक है। तो ये चीज को आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। फिर अगर हम आगे बात करें बच्चों यहाँ पे कि यहाँ जो एनुअल रेनफॉल है वो 10 सेंटीमीटर एवरी ईयर, 10 सेंटीमीटर बेटा बहुत ही कम हो गई, 10 सेंटीमीटर हो सकती है या उससे भी कम हो सकती है, ठीक है। तो एज अ रिजल्ट आप क्या देखोगे कि ये जो आपका एरिया है यहाँ पे एक तो बहुत ठंडी हवाएं चलती है, फ्रीजिंग विंड्स चलती हैं और बर्निंग सनलाइट है, यानी कि जो धूप है वो बहुत तीखी तीखी है और हवाएं बहुत ठंडी ठंडी हैं। तो ऐसी ठंडी हवाओं में तीखी धूप में अगर आप निकल जाओगे बाबू मोशाय तो क्या हो जाएगा, आपके साथ सनबर्न के केसेस हो सकते हैं, हीट स्ट्रोक पड़ सकता है या फिर फ्रॉस्ट बाइट भी हो सकती है। तो ऐसे तरह के बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपके साथ हो सकती हैं। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे हाई एलिवेशन के वजह से क्या है, जो आपकी वेजिटेशन है वो बहुत बिखरी बिखरी, यहाँ पे ज्यादा चीजें आपको मिलेंगी नहीं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपको थोड़ी सी घास वास मिल जाएगी, कुछ थोड़े छोटे छोटे प्लांट्स मिल जाएंगे जो इसमें एनिमल्स वगैरह हमारे चारा वगैरह चर लेते हैं, ठीक है। तो उस टाइप के श्रब्स वगैरह मिल जाएंगे। फिर आपको क्या मिलेंगे, कुछ पहाड़ वगैरह मिलेंगे थोड़े बहुत, विलोज हो गए, पोपलार के पेड़ हो गए, ठीक है। तो ये आपके वैली वाला जो एरिया, खाई वाला एरिया है, वहां पे आपको इस तरीके के पेड़ मिल जाएंगे। समर्स में यहाँ पे हालांकि कुछ फल लगते हैं, कौन कौन से फल लगते हैं, जैसे आपके एप्पल्स हो गए, सेब हो गए, ठीक है, एप्रिकॉट्स हो गए। एप्रिकॉट्स को आप हिंदी में शायद खुमानी कहते हैं, ठीक है। एप्रिकॉट्स बड़ा टेस्टी सा होता है, है ना, ऐसा ब्राउन कलर का होता है, व्हीटिश ब्राउन कलर का और थोड़ा सा क्रीम कलर का ड्राई फ्रूट होता है। उसको खाओ ना, उसके अंदर का जो सीड होता है ना बादाम जैसा होता है, बहुत टेस्टी होता है, तो नाइस ड्राई फ्रूट। तो ladakh में एप्पल्स, एप्रिकॉट्स, वॉलनट, वॉलनट्स आपके अखरोट, ठीक है, उसको अखरोट होता है ना बच्चे, उसको हम वॉलनट्स कहते हैं। तो वॉलनट्स हो गए, एप्रिकॉट्स हो गए और आपके एप्पल्स हो गए। इस तरीके के जो पेड़ हैं आपको समर्स में देखने को मिलेंगे, काफी हाई वैल्यू वाले हैं ये। तो कुछ स्पीशी ऑफ बर्ड्स यहाँ पे फेमस हैं। कौन कौन से स्पीशी ऑफ बर्ड्स, जैसे ladakh में जो मिलती हैं आपको, रॉबिन हो गई, रेड स्टार्ट हो गई, तिब्बतियन स्नोकॉक हो गई, फिर अगर हम बात करें रावण हो गई या फिर हुपू हो गई, राइट, सो हुप हो गई, नॉट हुपू, ठीक है, तो हुप हो गई आपकी, रावण हो गई। रावण ना एक तरीके से काले कलर का होता है, कौवा नहीं होता वो, कौवे जैसा लगता है बट एकदम काला होता है। उसको आप कई बार ना पहाड़ी बर्ड होती है।
तो मतलब that is called as raven. तो बहुत काली सी होती है, बिल्कुल काले कौवे जैसी लगती है, बट वो कौवा नहीं होता, ठीक है। तो that is a different species. तो वो रैवन आपको मिल जाती है यहाँ पे, रॉबिन्स है, रेड स्टार्स है, टिबेटन स्नोकॉक है। कुछ आपको माइग्रेटरी बर्ड्स भी यहाँ पे मिलेंगी जो दूसरी जगह से माइग्रेट होकर के आती हैं। एनिमल्स की बात करें तो बच्चे यहाँ पे वाइल्ड गोट्स, आपको जंगली बकरियाँ मिलती हैं, वाइल्ड शीप मिलती है, याक भैया मिलते हैं हमारे, याक भैया। यार याक इतना बढ़िया लगता है। अभी मैं रिसेंट में एक याक देख के आऊँ, रियलिटी में फर्स्ट टाइम मैंने याक देखा रियलिटी में, and yak is a very impressive one. एक ने तो हेयर स्टाइल बना रखी थी भाई अपनी, हाँ हाँ सही में मजाक सोच रहा हूँ मैं, ऐसा नहीं है, उसने हेयर वेयर कट करवा रखे थे आगे से ऐसे सलमान खान खतरनाक कैटरीना कैफ वाली स्टाइल करा रखी थी, मुझे फीमेल याक लग रहा था वो, है ना, एकदम आगे से हेयर वेयर एकदम मेंटेन था, उसका अलग ही रोला था भाई, लोग उसके साथ सेल्फी वेल्फी ले रहे थे एकदम मस्त याक के साथ, वो भी एकदम मस्त याक सेल्फी के लिए दे रहा था, ठीक है। तो याक के ऊपर ना इतने फर होता है, इतना फर होता है उसके ऊपर, बहुत सारे बाल होते हैं भाई, और वो इसीलिए कि याक ना माइनस फोर्टी तक सस्टेन कर सकता है टेम्परेचर। तो नेचुरल नेचर ने उसको ऐसा बनाया है कि उसके ऊपर इतने सारे बाल हैं कि कहीं ना कहीं बच्चे वो जो बाल है ना उसको ठंड में जो है एकदम बढ़िया वार्म रखने में काफी ज्यादा हेल्प करते हैं। फिर अगर मैं आपसे बात करूँ बच्चा पार्टी, तो जो हमारे एनिमल्स हैं इन्हें इनको ये लोग पालते हैं, जो ladakh के लोग होते हैं, मिल्क के लिए, मीट के लिए, इनके स्किन के लिए। याक का जो मिल्क है उससे चीज बनती है, बटर बनता है, याक के मिल्क की चाय बनती है जो कि ladakh में बहुत फेमस है, yak milk butter tea. In fact जो इसके हेयर है ना, हेयर आपका शीप का, गोट का, इससे वुलन बनते हैं बच्चे। यहाँ के जो शीप और गोट है ना, उससे जो बना हुआ वुलन सामान है ना बेटा, बहुत गर्म होता है, क्योंकि उसका रीजन है, मतलब उन हेयर का प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी ऐसा है कि भैया कि मतलब वो बने बने ही इसलिए हैं उनकी बॉडी पे क्योंकि उनको ठंड से बचा सकें इतने फ्रीजिंग टेम्परेचर्स में। तो यहाँ का जो वूल होता है ना बड़ा नेक्स्ट लेवल का होता है भाई। फिर अगर हम बात करें ladakh के लोगों की, ladakh के लोग बहुत बढ़िया है यार, बहुत स्वीट है, है ना। मतलब अगर हम बात करें ladakh का कल्चर अपने आप में बहुत ही खूबसूरत, बहुत रंग बिरंगा कल्चर है। सो मैक्सिमम अगर हम बात करें ladakh के लोगों की तो या तो मुस्लिम्स हैं या फिर ये बुद्धिस्ट है, बौद्ध धर्म को मानते हैं या फिर इस्लाम धर्म को मानते हैं। इनफैक्ट अगर हम बात करें बहुत सारे ऐसे बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज हैं, ठीक है, जो कि आपको पूरे ladakh के अंदर मिल जाएँगी। मोनास्ट्रीज क्या होती है, देखिए कुछ ऐसा होता है। मोनास्ट्रीज वो जगह हैं जहाँ पे आपके ladakh जो बुद्धिज्म के रिस्पेक्ट में जितने भी स्क्रिप्चर्स हैं वो रखे गए हैं, ठीक है, वहाँ पे बौद्ध लोग प्रेयर करते हैं जा करके, और ये गुम्फा कहलाते हैं। तो मोनास्ट्रीज के जो आप देख रहे हो पिलर टाइप के स्ट्रक्चर है, ये आपके गुम्फास कहलाते हैं और ये आपकी मोनास्ट्रीज है, ठीक है। तो ये आपकी मोनास्ट्रीज हैं और ये जो देख पा रहे हो बच्चे ये आपके गुम्फाज हैं, तो ये कहलाते हैं गुम्फास, ठीक है। तो बच्चे कई बार पूछते हैं सर गुम्फा क्या होते हैं, तो ये वाला जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ना बेटा, ये कहलाता है आपका गुम्फा और ये है आपकी मोनास्ट्रीज, ठीक है। तो ये है आपकी बच्चों मोनास्ट्रीज। तो किस तरीके की मोनास्ट्रीज होती है जहाँ पे बुद्धिस्ट जाते हैं, प्रेयर वगैरह करते हैं, तो आपको ladakh में बहुत ज्यादा मिलेंगी। फिर अगर हम बात करें बच्चे, ये they are the traditional गुम्फास। कुछ फेमस मोनास्ट्रीज जो आपको मिलेंगी वो आपकी हेमिस मोनास्ट्री, थीकसे, शे, लामायुरु, ठीक है। थीकसे मोनास्ट्री का ही मैंने पिक्चर दिया आपको, तो थीकसे मोनास्ट्री कुछ ऐसे लगती है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग टूरिस्ट वगैरह जो है यहाँ पे घूमने जाते हैं, ठीक है। तो आप भी कभी जाइएगा ladakh घूमने तो उस पर जरूर देख के आइएगा। अच्छा, लोगों का एक, एक ड्रीम होता है कि अपने फ्रेंड्स के साथ बाइक पे ladakh ट्रिप मारनी है, है ना, बुलेट एक चला के एकदम बुलेट गेड़ियाँ मारनी, धुम डिग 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 करके ऐसे करके, ठीक है। तो आप भी कभी उस लाइफ ड्रीम को अचीव करना, मेरा भी लाइफ ड्रीम है, मैं भी देखता हूँ कब अचीव करता हूँ, ठीक है।
चलिए अब समर सीजन के टाइम पे अगर हम बात करेंगे तो जो हमारे लोग हैं बड़े बिजी हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे स्नो वगैरह नहीं होती तो ये लोग खेती बाड़ी कर पाते हैं। बार्ले हो गया, पटेटो हो गए, पीस हो गए, बीन्स हो गए, टर्निप क्या होता है, शलगम होता है ना, तो ये सब ये लोग उगाते हैं अपना बढ़िया खेतों में, ठीक है। फिर विंटर मंथ्स में क्लाइमेट इतना गंदा हो जाता है बच्चे कि कुछ आप यहाँ पे खेती बाड़ी नहीं कर सकते, कुछ काम नहीं कर सकते, ठीक है। तो लोग अपने आप को ना मतलब जनरली फेस्टिविटीज होती हैं यहाँ पे, सेलिब्रेशंस होते हैं बहुत सारे, है ना, फेस्टिवल्स होते हैं, तो उसमें ज्यादा बिजी रखते हो। जब समर्स आते हैं तो ये लोग बढ़िया एकदम अपना खेती बाड़ी करते हैं, ठीक है। फिर अगर हम बात करें जो हमारी विमेन है, जो महिलाएं हैं, घर में भी काम करती हैं, साथ ही साथ खेतों में भी काम करती हैं, तो दोनों तरीके से इंक्लूसिव वर्क करती हैं बच्चे। लेकिन अगर हम बात करें कि ये छोटे छोटे बिजनेस भी मैनेज करती हैं, दुकानें भी चलाती हैं, ठीक है, तो विमेन के बहुत सारे काम हैं। क्या क्या करती हैं बच्चे? खेतों में काम करती हैं, घर में काम करती हैं, छोटे छोटे बिजनेस चलाती हैं, छोटी दुकानें चलाती हैं। तो विमेन हमारी काफी आत्मनिर्भर टाइप की है यहाँ पे। अगर लेह की बात करें, लेह क्या है बेटा? ladakh का कैपिटल है, ठीक है। अगर हम लेह की बात करें तो लेह जो है काफी अच्छी तरीके से कनेक्टेड है both by road and air. In fact अगर नेशनल हाईवे वन ए की बात करते हैं तो जो आपका एन एच वन ए है ये लेह को कश्मीर वैली से कनेक्ट करता है थ्रू जोजिला पास। जोजिला पास, ला का मतलब होता है तिब्बतन भाषा में पास, ठीक है, ला का मतलब होता है एक माउंटेन पास, ठीक है। तिब्बतन भाषा में अगर आप बात करेंगे तो ला का मतलब होता है एक माउंटेन पास, ठीक है। तो जोजिला पास के थ्रू जो है आपका ये नेशनल हाईवे वन ए है, ये लेह को किससे कनेक्ट करता है? कश्मीर वैली से, ठीक है। इनफैक्ट अगर हम बात करें हमारे बीआरओ ने, बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन ने भी अटल टनल के थ्रू जो है ना मनाली से लेह कनेक्ट करने को हाईवे बनाया है। ये one of the highest roads है पूरे वर्ल्ड के अंदर, right, that connects Leh to Manali और मनाली टू लेह। तो आपने कई बार अटल टनल के बारे में बच्चों यहाँ पे सुना होगा, है ना, एटलीस्ट न्यूज आर्टिकल्स में तो आपने अटल टनल के बारे में पढ़ा ही होगा। तो बच्चे अटल टनल को कंस्ट्रक्ट किया है किसने? आपके बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन ने। एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको स्थापित किया गया था नाइनटीन सिक्सटीज के अंदर, और इसका काम है भारत के जो बॉर्डर इलाके हैं, जो स्ट्रैटेजिक एरियाज हैं, वहां पे जाकर के रोड्स को बनाना, ठीक है, उनको मेंटेनेंस करना। तो बीआरओ ने बड़ी सुंदर ये नौ, साढ़े नौ किलोमीटर के आसपास की टनल है ये बनाई है और ये कनेक्ट करती है, मतलब एक हाईवे भी कंस्ट्रक्ट किया है और ये कनेक्ट करती है आपके लेह और मनाली वाले रूट को। और वैसे ही हमारा national highway N H, N H one A है और एन एच वन ए आपका कनेक्ट करता है लेह को कश्मीर वैली से। और ये किससे पास करता है बेटा? ये पास करता है आपके जोजिला पास से। फिर अगर हम देखेंगे बच्चों कि यहाँ पे टूरिज्म एक बहुत ही मेजर एक्टिविटी है ना, बहुत सारे ऐसे टूरिस्ट हैं जो अलग-अलग देश के हिस्सों से आते हैं ladakh घूमने के लिए। तो अगर आप देखेंगे from with in India and बाहर से भी लोग आते हैं ladakh घूमने। तो अगर हम देखेंगे गोम्पास पे जाना, ट्रैकिंग करना, यहाँ पे खूबसूरत है ना ग्रासलैंड्स वगैरह को देखना या ग्लेशियर्स को देखना, ये अपने आप में बहुत सुंदर अनुभव है, एक सुंदर एक्सपीरियंस है, राइट।
फिर अगर हम बात करें ladakh की बहुत सारी फेस्टिविटीज होती हैं, बहुत सारे फेस्टिवल्स होते हैं, सेरेमनीज होती हैं, उनको विटनेस करना भी अपने आप में बच्चे एक एक्सपीरियंस है, है ना। हालाँकि ladakh के लोगों की जो जिंदगी है वो धीरे धीरे चेंज होती जा रही है क्योंकि चीजें काफी मॉडर्नाइज हो रही हैं। लेकिन बच्चे अगर हम देखें तो पिछले कुछ सालों में, कुछ दशकों में, कुछ सेंचुरीज में लोगों ने यहाँ पे बच्चों बैलेंस एंड हार्मनी यानी नेचर के साथ मिलजुल करके रहना बहुत अच्छे तरीके से सीखा है। इनको बहुत सारी चीजें हैं जो प्रकृति से मिलती हैं, प्रकृति से उन चीजों को लेते हैं, उनको यूटिलाइज करते हैं अपने नीड के हिसाब से और प्रकृति का भी ध्यान रखते हैं। तो एक सस्टेनेबल तरीके से बच्चे ये लोग अपनी लाइफ बिता रहे हैं। फिर अगर हम देखें बच्चों बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, जैसे पानी नहीं है यहाँ पे, फ्यूल नहीं है यहाँ पे, ठीक है, तो ये लोग उसका रिस्पेक्ट करते हैं बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कुछ भी ऐसा नहीं है जो ladakh में फेंका जाए या वेस्ट किया जाए। इनको पता है कि उन रिसोर्सेज की इंपॉर्टेंस कितनी ज्यादा है, उनको कितना संभाल के रखने की जरूरत है, और इसीलिए बच्चे लोग क्या करते हैं, बहुत सिंपल है, that is उसके रिस्पेक्ट करते हैं। तो कोई भी ऐसा चीज नहीं है जो ladakh में खराब होता हो, ladakh में वेस्ट होता हो, सारी की सारी चीजों को बड़ी एफिशिएंट तरीके से यहाँ पे यूटिलाइज किया जाता है, राइट। तो है ना ladakh के लोग स्पेशल। चलिए कुछ बढ़िया फैक्ट्स के बारे में यहाँ पे जानते हैं। देखिए पहला फैक्ट आता है वहां कि ladakh जो है दो शब्दों से बना है। ल, ल का मतलब होता है माउंटेन पास, मैंने आपको बताया अभी, और दाक का मतलब होता है कंट्री, यानी कि एक ऐसा देश जो माउंटेन पासेस से घिरा है या माउंटेन पास के बाद आपको मिलता है। तो Ladakh is made up of two words, that is ल means mountain pass and Dak means country. Dras जो है one of the coldest inhabited places है पूरे, मतलब अगर हम बात करें ऑन अर्थ, ठीक है, one of the, one of the coldest है। वन ऑफ द कोल्डेस्ट इसलिए कह रहा हूं क्योंकि रशिया के अंदर भी एक गांव है याकुत्स्क करके, याकुत्स्क का टेम्परेचर माइनस सेवेंटी, माइनस सेवेंटी वन आता है। तो याकुत्स्क का जो गांव है बच्चे रशिया के अंदर, वहां पे टेम्परेचर माइनस सत्तर जाता है और वहां ह्यूमन बींग्स रहते हैं। कभी ना यूट्यूब पे गूगल करिएगा याकुत्स्क विलेज को, आपको खुद दिखेगा कि लोग रहते कैसे हैं वहां पे, राइट। तो द्रास भी ऐसा ही है, द्रास में मतलब मानो कि चलो माइनस पैंतालीस जाता है भाई, माइनस चालीस पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर जाता है वहां पे। बहुत कम सेटलमेंट्स हैं, लेकिन फिर भी it's the one of the coldest inhabited places on earth. फिर अगर हम बात करें मनाली लेह हाईवे, ठीक है, चार पासेस से क्रॉस करता है, रोहतांग ला, बारालाचा ला, लुंगलाचा ला और तंगलंग ला, ठीक है। हाईवे आपका ओपन होता है जुलाई और सितंबर के बीच में, ठीक है। बहुत सिंपल सी बात है, जब स्नो को यहाँ पे क्लियर कर दिया जाता है। तो अभी क्या है कि इसमें एडवांसमेंट्स हुए हैं, मैंने आपको बताया ना, रोहतांग ला, यानी जब रोहतांग पास की आप बात करते हैं तो रोहतांग पास के आसपास ही बच्चे अटल टनल बनाई गई है। और ये टनल से क्या हुआ है कि जो छह महीने तक बिल्कुल कट ऑफ हो जाता था लेना हर जगह से, ladakh लेह वगैरह हर जगह से कट ऑफ हो जाता था, अभी वो कट ऑफ नहीं होगा, ठीक है। तो हाईवे बनने से स्पेशलिटी ये है कि भाई पहली चीज़ तो इस टनल ने कनेक्ट किया है दो डिफरेंट हिस्सों को, और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बच्चे ये जो ऑल वेदर कनेक्टिविटी है अभी वो मेंटेन हो सकती है, राइट। तो ये एक बड़ा अच्छा काम हुआ है भाई, हमारे बीआरओ ने बड़ा जबरदस्त काम किया है इस चीज़ को करके, ठीक है।
ladakh को हम कई बार खापाचान भी कहते हैं। खापाचान का मतलब होता है स्नो की जमीन, स्नो की जमीन यहाँ पे जहां बहुत बर्फ हो। फिर हम बात करें चीरू, एक टिबेटन एंटीलोप का एक एंडेंजर्ड स्पीशीज है, इसको कई बार मारा जाता था बच्चे इसके वूल के लिए। इसके वूल को हम शातूश कहते हैं। बहुत लाइट होता है, बहुत लाइट वेटेड होता है, बहुत गर्म होता है, राइट। तो हम लोग कहीं ना कहीं ना एक तरीके से बहुत नालायक लोग हैं, मतलब मासूम जानवर को मान रहे हैं उसकी स्किन के लिए, उसकी स्किन से सामान बनाने के लिए, ठीक है। फिर अगर हम बात करें जो फाइनेस्ट क्रिकेट बैट्स हैं वो भी आपके बच्चे जिस विलो से मिलते हैं ना, विलो एक लकड़ी, एक पेड़ होता है, ठीक है, विलो एक ट्री होता है जो आपको यहाँ पे मिलेगा, कश्मीर वैली में मिलेगा और साथ ही साथ आपको मिलेगा, अ, ladakh वैली में। तो जो सबसे बढ़िया क्वालिटी का क्रिकेट बैट्स होते हैं वो आपके बच्चे इसी विलो से बनते हैं, इसी लकड़ी से बनते हैं, तो ये भी आपको यहाँ पे मिलता है। तो ये कुछ खासियत थी हमारे ठंडे रेगिस्तान यानी ladakh के बारे में। कैसी लगी आपको ladakh की कहानी मुझे बताइएगा जरूर, आपके कमेंट सेक्शंस का बेसब्री से इंतजार रहता है, ठीक है। तो क्या मज़ेदार आपने सीखा इस कहानी से, कितनी बढ़िया बढ़िया चीज़ें आपने सीखी इस कहानी से। चलिए अब आपसे इतनी सारी बातें कर ली, अब बात की तो सवाल करना तो बनता ही है, है कि नहीं। चलिए कुछ सवालात कर लिए जाए आपसे, कुछ बातें तो बहुत सारी हो गई लेकिन सवाल करना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए तो सवाल करते हैं आपसे, कुछ प्रश्न करते हैं, उसके बाद हम उनको आपको बोलते हैं टाटा बाय बाय सायोनारा, ठीक है। और उसके बाद क्योंकि आना है दोबारा इस प्लेटफॉर्म पे, यानी सॉरी ये गड़बड़ हो गया, उसके बाद आपको बोलते हैं टाटा बाय बाय सायोनारा क्योंकि आना है दोबारा, आप सही था, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, क्वेश्चन ऑफ द डे की बात करते हैं। क्वेश्चन की जगह क्वेश्चन ऑफ द डे कर लेते हैं। Question one, what are the different occupations, what are the different occupations taken up by the people of Ladakh? Question 2, write a note on the role of women in Ladakh. Question number 3, tourism is an important activity in Ladakh. Give reason.
Last question, last question, let me ask you good question. चलो क्या पूछूं आपसे, what is the literal meaning of Ladakh? Fine. Okay, so these are some of the questions of the day, I must say, not the just the question, but questions of the day. So these are some of the questions. So मैं बड़ा ईगरली वेट करूंगा आपका कि भाई आपसे मुलाकात होगी और आपसे इन सवालों पे कुछ डिस्कशंस होंगे कमेंट सेक्शंस के ऊपर। तो बच्चे आपके कमेंट्स मैं रेगुलरली पढ़ता हूँ, रेगुलरली व्यू करता हूँ, मजा आता है आपके कमेंट सेक्शंस को पढ़ करके, आपके बढ़िया बढ़िया जबरदस्त वाले प्यारे वाले आंसर्स को देख करके। So I feel a lot amazing, lot motivated to give you more questions. ठीक है, चलिए तो इसी के साथ मिलते हैं आपसे, खत्म करते हैं भाई हमारे आज के जबरदस्त वाले सेशन को। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मस्त रहिए, चुस्त रहिए, जबरदस्त रहिए और करते रहिए ताबड़तोड़ पढ़ाई आपके अपने पीडब्ल्यू के साथ। चलो बच्चा वाड़ी, मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट क्लास में। बाय बच्चों, take care and keep rocking. Bye.